अर्हन्तो भगवन्त इन्द्रमहिता सिद्धाश्च सिद्धिस्थिता आचार्या जिनशासनोन्नतिकरा Pujya उपाध्यायिका श्रीसिद्धान्तसुपाठका मुनिवरा रत्नत्रयाराधका पञ्चैते परमेष्ठिनः प्रतिदिनं कुर्वन्तु वो मङ्गलं, कुर्वन्तु नो मङ्गलम्। महादेव्या कुक्षिरत्नं शब्दजीतर्वात्मजं Rajchandra म् अहं वन्दे तत्त्वलोचनदायकं प्रभुतत्त्वलोचनदायकम्। परात्पर गुरुवे नमः। परंपराचार्य गुरुवे नमः। परम गुरुवे नमः। साक्षात प्रत्यक्ष सद्गुरुवे नमो नमः। अनंत अनंत भाव भेदથી ભરેલી ભલી અનંત અનંત નાય નિક્ષેપે વ્યાખ્યાની છે. સકલ જગત હિત કારિણી હારિણી મોહ તારિણી ભવાબ્ધિ મોક્ષ ચારિણી પ્રમાણી છે. ઉપમા આપ્યાની જેને તમારા ખવિતે વ્યર્થ આપવાથી નિજ મતિ માપાઈ મેં માની છે. અહો Rajchandra બાળ ખ્યાલ નથી પામતાય જીનેશ્વર તણી. જાણી તેણે જાણી છે Guru રાજ તણી વાણી જાણી તેણે જાણી છે. नत्वा जिनेन्द्रं गतसर्वदोषं सर्वज्ञदेवं हितदर्शकं च। श्रीजैनसिद्धान्तप्रवेशिकेर्यं विरचते स्वल्पधियां हिताय, विरचते स्वल्पधियां हिताय। ॐ जय सद्गुरुवंदन, जय तत्व चर्चा में Shree Jain Siddhant Praveshika अध्याय तीन मार्गणाओं की चर्चा चल रही है। मार्गणा स्थान चौदह है। पहला गति मार्गणा, दूसरा इंद्रिय मार्गणा, तीसरा काय मार्गणा, चौथा योग मार्गणा, पांचवा वेद मार्गणा, छठी कषाय मार्गणा, सातवीं ज्ञान मार्गणा, आठवीं संयम मार्गणा, नौवीं दर्शन मार्गणा, दसवीं भव्यत्व मार्गणा, ग्यारहवीं बराबर सम्यक्त्व मार्गणा, तेरहवीं सन्निक्त्व मार्गणा और चौदहवीं आहार मार्ग। अपने लास्ट एक आहार मार्गणा की चर्चा चल रही है, उसको आज पूरा कर लेते हैं, फिर थोड़ा कुछ और विषय लेंगे। तो प्रश्न संख्या 423 विग्रह गति की बात चल रही थी। आहार मार्गणा में दो प्रकार के, छह प्रकार के आहार होते हैं। किसको नाम याद है? हाँ, छह प्रकार के आहार होते हैं। भोजन करते हैं ना अपन, भोजन छह प्रकार से होता है। हाँ, पहला नो कर्माहार, दूसरा कर्माहार, तीसरा कवलाहार, चौथा ओजाहार, पांचवा लेपाहार, छठा मानसिक आहार। बराबर। नो कर्माहार किसको होता है? नो कर्माहार किसको कहते हैं?
हाँ हाँ, नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण करना वो नौ कर्माहार, बराबर। तो वो किसको होता है? नौ कर्माहार कौन करता है? सभी जीव, कुछ को छोड़ करके। कौन कौन से छोड़ देने हैं जिनके नौ कर्माहार नहीं होता? कौन किस किस को छोड़ देना का है? सिद्ध तो मार्गणा में आती ही नहीं, चलो उसकी तो बात ही नहीं है। जो संसारी जीव हैं फिर भी नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण नहीं करते हैं, ऐसे कौन कौन से जीव हैं? तीन बताए। हाँ, पहला विग्रह गति वाले जीव, दूसरा हाँ केवली समुद्घात करता है उस समय प्रतर और लोक पूर्ण समुद्घात के समय वो नौ कर्म वर्गणा को ग्रहण नहीं करता है। और तीसरा अयोग केवली चौदहवें गुण स्थान वाला जीव, बराबर नरसिंह भाई बराबर लखे छे। इसके अलावा सभी के सभी नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण करते हैं। चलो, कर्माहार कौन कौन करता है? उस दृष्टि से तो सभी ग्रहण करते हैं। हाँ, कर्म ग्रहण करने की अपेक्षा से तो कर्माहार सबका है। सभी जीव संसारी जीव कर्म को ग्रहण करते हैं, केवल एक चौदहवें गुण स्थान वाले हैं वो कर्म को ग्रहण करते नहीं हैं, क्योंकि वहां कर्म ग्रहण नहीं हो रहा है। बाकी तो सभी कर्म ग्रहण करते हैं। पर मुख्य रूप से नारकियों को इसलिए कहा है कि यहाँ कर्म का फल भोगना यही उनका आहार है बस, और कुछ नहीं है। किस खाने की इच्छा हो तो उसके उदीर्णा होती है क्षुधा वेदनी की, और उस उदीर्णा का वो वेदन करते हैं, अनुभव करते हैं, और अनुभव करके बिना खाए ही फिर उनकी वो, वो कर्म परमाणु वो खिर जाते हैं, फिर से वापस इसी प्रकार, इसी प्रकार से उनको खाना पीना कुछ मिलता नहीं है। इसलिए कहते हैं कि वो कर्म को ही भोगते हैं। आहार का मतलब है भोगना, तो कर्म को ही भोगते हैं, बाकी किसी वस्तु को तो भोग सकते नहीं। तीसरा आहार कौन सा? कवलाहार। कवलाहार कौन कौन करते हैं? कवलाहार कहते हैं किसको हैं? कोड़ियो, ग्रास। तो वो कौन करते हैं? तिर्यंच और मनुष्य, ये कवलाहार करते हैं। वैसे तो नारकी जी भी कुछ खाते हो, नहीं खाते ऐसा नहीं है, पर वो वहां की मिट्टी खाते हैं, पर वास्तव में वो आहार नहीं है उनका। वो तो किसी व्यक्ति को भूख लगी तो जो मिला उसको, पर उससे भूख नहीं मिटती है, इसलिए उसको आहार नहीं कह सकते उसको। तो कवलाहार है वो मनुष्य और तिर्यंच करते हैं।
और ओजाहार, ओजाहार किसको कहते हैं? ओज, हाँ, गर्मी से वो अपनी भूख मिटाना, वो ओजाहार कहलाता है। तो ऐसे कौन करता है? हाँ, जो पक्षी, जो कुछ मुर्गी अंडे वगैरह देती है तो वो अंडे हैं, वो अपनी माँ की गर्मी है उससे ही वो आहार ग्रहण करते हैं और इससे उनकी पुष्टि होती है शरीर की। लेपाहार, हाँ, लेपाहार किसको कहते हैं? स्पर्श के द्वारा ही जिसका आहार होता है, जैसे ये पेड़ पौधे वगैरह, ये सभी लेपाहार करते हैं। और मानसिक आहार, उसमें कुछ ग्रहण, हाँ, मानसिक आहार किसको कहते हैं? संकल्प मात्र से जो अमृत झरता है उसका नाम मानसिक आहार कहलाता है। वो किसको होता है? देवों को होता है। इस प्रकार से छह प्रकार के आहार है। तो अनाहारक जीव कहाँ कहाँ होते हैं? तो कहा विग्रह गति में होते हैं। तो विग्रह गति किसको कहते हैं? ये प्रश्न हुआ। कौन बताएगा विग्रह गति? गुप्ता जी बताएँगे। माइक में बोलो।
एक गति से दूसरी गति में जाने को विग्रह गति कहते हैं।
यस, हाँ, विग्रह नाम शरीर का है। विग्रह किसको कहते हैं? तो शरीर को प्राप्त करने के लिए जो गति होती है उसको विग्रह गति कहते हैं। तो जब एक शरीर को छोड़ेंगे, मतलब शरीर को छोड़ने का मतलब ये औदारिक वैक्रिय इस शरीर की बात कर रहे हैं। तो एक शरीर को छोड़ करके दूसरे शरीर को प्राप्त करने के लिए जो जीव की गति होती है उसका नाम विग्रह गति कहलाता है। अब आगे पढ़ेंगे अपन, यहां तक अपने को हो गया। नौ कर्माहार विग्रह गति वालों को नहीं होता। एक वो केवली समुद्घात करते हैं ना, प्रतर और लोकपूर्ण केवली, कल बहुत अच्छी तरह से समुद्घात समझाया था क्या होता है श्रुति बहन, बराबर ना? बताओ जरा समुद्घात सोचे समझ में आता है? एकदम एकदम क्लियर किसको हो गया है समुद्घात? गिरीश जी को हो गया। गिरीश जी बताएंगे। माइक, माइक आप गिरीश जी।
हो सकता सारे शब्द तो याद नहीं है, पर जैसे एक तो दंड सीधा ऊर्ध्व जो से, फिर उसके बाद कपाट सेकंड।
कोई बात पहले तो समुद्घात कहते किसको है?
समुद्घात का मतलब है कि वो आ, वो उनके जो कर्मों की आयु कर्म समाप्त होने से पहले पहले बाकी जो कर्म बचे हैं तो उसकी निर्जरा वो एकदम तीव्र गति से कर लेते हैं अपने कर्म परमाणुओं को।
हम्म हम्म। स्थिति को सेम करने के लिए आयुष्य कर्म की स्थिति थोड़ी रह गई है और बाकी तीन अघाती कर्म की स्थिति ज्यादा है, तो बैलेंस करने के लिए वो अपने प्रदेशों को फैलाते हैं, उस फैलाव का नाम समुद्घात कहलाता है।
हाँ हाँ, फैला देते हैं सारे लोक समुद्घात। तो चार तरह, हाँ, पहला तो वर्टिकल जो दंड आपने बताया,
तो वो चार प्रकार से। हाँ हाँ, दंड के आकार के फैलाते हैं ऊपर नीचे, उसको दंड कहते हैं। फिर
दूसरा कपाट हॉरिजेंटल वाला जो आपने बताया,
हाँ, फिर कपाट के दरवाजा खोलते हैं और कैसे फैलते, ऐसे फैलाते हैं।
तीसरा ऐसे तिरछा डायगोनल, उसको शब्द याद नहीं है मुझे, प्रतर
हाँ, प्रतर कहते हैं। बाकी जो जो जगह रह गई वहां तक वात वलयों के नीचे नीचे तक सब जगह फैला देंगे तीसरे समय में।
बात है। और जो और फिर जो वलय बाकी दो वलय रह गए समस्त,
तो बाकी जितने तीन वात वलय रह गए हैं अब वहां पूरा फैला देते हैं, तो वो लोक पूरण कहलाता है। फिर वापस ऐसे ही रिटर्न आते हैं। तो कहाँ कहाँ नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण नहीं कर रहे हैं, तो जहां प्रतर और लोकपूरण, तीसरा और चौथा, वहां पर ग्रहण नहीं हो रहा।
पहला और दूसरा, चौथा, तीसरा।
बहुत अच्छा, वेरी गुड। समुद्घात केवली, विग्रह गति और अयोग केवली चौदहवें गुण स्थान वाला, वो भी अनाहारक होता है। चलो आगे, जन्म और भव में क्या अंतर है? जन्म और भव इसमें क्या अंतर है? कल ये भी चर्चा चली थी ना। हाँ, वेरी गुड, बताओ। तो जन्म किसका होता है? जन्म कब होता है व्यक्ति का?
એક શરીર છોડે અને બીજા શરીરમાં જાય તો એનો શરીર
तो जब प्रथम बार नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण करता है तो वहां उसका जन्म होता है। तो विग्रह गति के बाद जन्म होता है, क्योंकि प्रथम बार वहां नौ कर्म वर्गणाओं को वो ग्रहण करता है। और भव कहाँ होता है उसका?
गति कब चेंज हो जाती है उसकी? विग्रह गति के पहले। मतलब विग्रह गति जैसे ही चालू होगी, एक भव का आयुष्य पूरा हो गया और उसके अगले ही समय में दूसरे भव का आयुष्य और दूसरी गति हो जाती है उसकी। तो भव तो विग्रह गति के पहले होता है और जन्म विग्रह गति के बाद में होता है। भव जीव का होता है और जन्म किसका होता है? शरीर का होता है। जन्म शरीर का होगा ना, जन्म कभी जीव का नहीं होता है। जीव हमेशा भव धारण करता है। पर कभी-कभी ऐसा कह दिया जाता है कि जीव ने जन्म लिया, जीव जन्म नहीं लेता है, जीव तो नई पर्याय रूप होता है। होने का नाम भव है और उत्पत्ति का नाम जन्म है। उत्पत्ति हुई कुछ न कुछ, तो वो उत्पत्ति उन पुद्गल वर्गणाओं की होती है और ये नवीन पर्याय धारण करता है, तो उसको भव कहते हैं। तो हम अभी भव में हैं कि जन्म में हैं? हम अभी मनुष्य भव में हैं कि अभी मनुष्य जन्म में हैं? किसमें अपन स्पंदन? मनुष्य भव में है। जन्म तो हमारा हो गया, एक ही बार होता है जन्म, जन्म बार बार होता, और भव तो कितना चलता है? तो नई पर्याय बदलने के बाद जब तक वो पर्याय नष्ट नष्ट नहीं होगी, ये कौन सी पर्याय है अपनी? मनुष्य पर्याय की को नाम देना तो कौन सी पर्याय देंगे? अर्थ पर्याय के व्यंजन पर्याय? व्यंजन पर्याय। कौन सी व्यंजन पर्याय? स्वभाव व्यंजन पर्याय कि विभाव व्यंजन पर्याय? विभाव व्यंजन पर्याय है। समान जाति है कि असमान जाति? <laughs> तो वापस थोड़ा थोड़ा, ये वेरी गुड, आप लोगों को इतना सारा पढ़ लिया एक दिन में, बहुत पढ़ लिया इन्होंने तो। तो समान जाति के है कि असमान जाति? तो समान जाति और असमान जाति कहते किसको है? प्रज्ञा बताइए। समान जातीय विभाव व्यंजन पर्याय क्या और असमान जाति क्या? हाँ, किसको पता है कि जब दो पदार्थ मिलते हैं, मिल करके बना रहे हैं, तो असमान जाति है, और एक ही जाति के दो तीन मिल रहे हैं तो वो समान जाति। जहां जाति भिन्नता नहीं है वो समान जाति है, और जहां जाति भिन्नता होती है वहां असमान जाति होता है। तो ये जो मनुष्य भव बनाया है वो मनुष्य भव है, वो पुद्गल कर्म और जीव के विभाव, इन दोनों से मिल करके बना हुआ है। जीव का विकार और पुद्गल का विकार, ये दोनों विकार बना मिल करके क्या बनाते हैं? अपना ये मनुष्य भव का निर्माण करते हैं। चलो, यहां तक अपनों ने कल बहुत अच्छी तरह से पढ़ा था। अब आगे 422 नंबर का प्रश्न है जी। भव विग्रह गति के पहले ही होता है। विग्रह गति जैसे चालू होते तो भव हो जाता है, अगली गति बदल जाती है उसकी। और विग्रह गति जहां पूरी होती है और वहां जिस समय नौकर्म वर्गणाओं को ग्रहण करता है जीव पहली बार, उसको जन्म कहते हैं। 422 विग्रह गति में कौन सा योग होता है? उत्तर, પુસ્તક નીચે નહીં રખના, હાથ में રખના. વધારે વજન છે પુસ્તક આપણે કરતા વધારે નથી. હા, આ, આ પુસ્તક છે ને એ ભગવાનના વચન છે, એટલે આપણા માટે સરસ્વતી દેવી છે, તો હાથમાં રાખવાની ઊંચાઈ. विग्रह गति में कौन सा योग होता है? योग किसको कहते हैं? मन वचन काय की प्रवृत्ति को योग कहते हैं। योग होते कितने हैं? कुल मिलाकर के योग 15 होते हैं। उन 15 योगों में विग्रह गति में कौन सा योग होता है? तो यहां उत्तर दिया कार्मण योग होता है, अर्थात कर्म योग होता है। ऐसा क्यों? तो देखो, 15 प्रकार के योग हैं, उसमें से बाकी कोई योग वहां होता नहीं है। सबसे पहले तो काय योग। काय योग कितने प्रकार के हैं? 4 प्रकार के हैं। 4 प्रकार के काय योग हैं अथवा 7 प्रकार के, कितने? हाँ, 15 में से ग-, गिनती वापस, वापस गिनती करना, 7 प्रकार के हैं। और वचन योग कितने प्रकार के हैं? 4 प्रकार के। और मनोयोग कितने प्रकार के हैं? 4 प्रकार के। ये कुल मिलाकर के कितने हो गए? अब इसमें से देखो, विग्रह गति में कोई काय नहीं है, न औदारिक काय है, न औदारिक मिश्र काय है, न वैक्रियिक काय है, न वैक्रियिक शरीर है, न आहारक शरीर है, न आहारक मिश्र है, और वहां पर और भी कुछ नहीं है। ठीक है, इसमें से ये नहीं है, अभी एक बचेगा थोड़ा।
वचन योग में एक भी वचन योग नहीं है, क्योंकि वहाँ वचन योग कौन कौन से प्रकार के हैं? सत्यवचन, असत्यवचन, उभय वचन, अनुभय वचन। उसके योग्य वहाँ मुंहजबान वगैरह कुछ है ही नहीं। और मन है वो चार प्रकार का है। कौन कौन से चार प्रकार का है? सत्यमन, असत्यमन, उभय मन, और मन भी वहाँ पर होता नहीं है। तो बचा कौन सा? एक कार्मण का योग, कर्म शरीर बचा, वो वहाँ पर होता, तेजस भी होता है पर उसको योग की गिनती में लेते नहीं है, तो वो वहाँ पर होता है। यहाँ ऐसा प्रश्न क्यों बनाया उन्होंने कि विग्रह गति में कौन सा योग होता है? ऐसा प्रश्न उन्होंने इसलिए बनाया कि विग्रह गति में शरीर नहीं होता है, वचन भी नहीं होता है, मन भी नहीं होता है, और कर्म ग्रहण तो इस मन वचन काय की प्रवृत्ति से होता है। यही तो योग ही तो आश्रव के द्वार हैं। और विग्रह गति में अगर ये तीनों नहीं हैं तो क्या होगा? कर्म ग्रहण नहीं होगा। कर्म ग्रहण होगा ही नहीं, योग हो तो कर्म ग्रहण होना, स्पंदन हो तो ही। तो परंतु विग्रह गति में जीव कर्मों को ग्रहण करता है कि नहीं करता है? कर्मों को तो ग्रहण करता है। अगर विग्रह गति में जीव कर्मों को ग्रहण नहीं करेगा तो क्या हो जाएगा? कर्म रहित हो जाएगा, आश्रव रहित हो जाएगा वो। तो आश्रव रहित होने का मतलब क्या है पता है? कि मिथ्यात्व, अविरति, प्रमाद, कषाय और योग ये जहाँ नहीं होते वहाँ पर जीव आश्रव रहित हो जाता है। तो ये, ये किसमें नहीं होते हैं? ऐसा कौन सा जीव है जिसमें ये पाँचों नहीं होते हैं? न मिथ्यात्व होता है, न अविरति होती है, न प्रमाद होता है, न कषाय होता है और न योग होता है। ऐसा कौन सा जीव है जिसमें ये पाँच नहीं होते? सिद्ध भगवान, सीधी सी बात है ना, सिद्ध भगवान में। और तो यहाँ पर अगर कोई योग नहीं है, इसका मतलब क्या मानना पड़ेगा कि विग्रह गति में जीव सिद्ध हो गया है। परंतु ऐसा तो होता नहीं है, वो तो नया शरीर धारण करता है। इसका मतलब ये कार्मण का योग होता है, इसके माध्यम से वो कर्म ग्रहण करता है। वहाँ पर मिथ्यात्व भी है, अविरति भी है, सब कुछ है, जिनके जो जो है वो सारा का सारा वहाँ पर पड़ा हुआ है। इसलिए वहाँ संसारी जीव ही है, विग्रह गति में संसारी जीव ही होता है। इसलिए ये प्रश्न बनाया है कि विग्रह गति में कौन सा जीव होता है। अब 423, विग्रह गति के कितने भेद हैं? विग्रह गति कितने प्रकार से होती है? तो उत्तर चार, ऋजु गति, पाणी मुक्ता गति, लांगलिका गति, गोमूत्रिका गति।
रिजु का मतलब होता है सरल, सीधा। जैसे बाण सीधा होता है उसी प्रकार से ये सीधा होता है। तो सीधी गति तो एक समय में हो जाती। कल बताया था, यहां कोई जीव है, उसको ठीक उसके ऊपर जन्म लेना है, तो वो सीधी गति कर लेगा, उसको इधर उधर मुड़ने की जरूरत नहीं है। वो गति कौन कितने समय में होगी? अगर किसी को सीधा ही जाना है तो वो एक समय में चला जाता है। दूसरी पानी मुक्ता गति। पानी मुक्ता किसको कहते हैं पता है? अपनी अंजुली में पानी होता है ना, उस पानी को जब हम छोड़ते हैं ऐसे, तो छोड़ते हैं तो उसमें क्या होता है, एक मोड़ आ जाता है बीच में, इधर पानी और इधर, दो मोड़ हो गए, पानी लेके छोड़ना तो ऐसा बनेगा कि नहीं बनेगा? हाँ, तो वो एक मोड़ा होता है बीच में, उसको पानी मुक्ता, हाथ से जैसे पानी को मुक्त करते हैं अंजलि से, उस प्रकार की जो गति होती है वो पानी मुक्ता कहलाती है। उसमें एक मोड़ा लेना पड़ता है, इसलिए वो कितने समय की होगी? दो समय की होगी। तीसरी लांगली का गति। લાંગલ હલ को कहते हैं। હલ, હળ એટલે ખબર પડે છે શું? હા, ખેતરમાં ખેડાય છે જેનાથી એ હળ કહેવાય છે. वो कैसा होता है, એ કેવો હોય છે એનો આકાર? हाँ, इसमें बीच में दो बैंड होंगे, होंगे कि नहीं होंगे? एक तो ये, ये सीधा ऐसा आएगा, फिर ऐसा जाएगा, फिर ऐसा जाएगा। समझ में आ गया हल? तो उसमें दो बैंड होते हैं, मतलब दो मोड़े होते हैं। दो मोड़े होंगे तो कितने समय लगेंगे? तीन समय लगेंगे, बराबर। और चौथी है गोमूत्रिका। गोमूत्रिका मतलब जो गाय होती है ना, वो पेशाब करती है, तो उसकी अभी वो देखा नहीं है मैंने कभी गौर से, अपने ने किसी से गौर से नहीं देखा, पर ऐसा आचार्य देव ऐसा कहते हैं कि उसके तीन बैंड होते हैं। <laughs> गाय जब मूत्र विसर्जन करती है उस समय उसके तीन बैंड होते हैं, तो तीन मोड़े लेने पड़ते हैं उसको, तब जाकर के वो धरती पर आती है। तो जब तीन मोड़े लेने पड़ेंगे तो कितने समय लगेंगे? चार समय लगेंगे। तो लास्ट वाली जो गोमूत्री का गति है वो कितने समय में पूरी होगी? चार समय का मतलब चौथे समय में वो वहां पर नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण कर लेगा। इसका मतलब चौथे समय में उसका जन्म हो गया ऐसा माना जाएगा। तो ये विग्रह गति इस प्रकार से चार प्रकार से होती है।
यही प्रश्न बनाए आगे 424। इन विग्रह गतियों में कितना कितना काल लगता है? उत्तर, रिजु गति में एक समय, पाणी मुक्ता अर्थात एक मोड़े वाली गति में दो समय, लांगलिका गति में तीन समय और गोमूत्रिका गति में चार समय लगते हैं। 425। इन गतियों में अनाहारक अवस्था कितने समय तक रहती है? अपनी मुख्य बात तो क्या चल रही थी? आहारक और अनाहारक की बात चल रही थी, इसमें विग्रह गति आ गया बीच में। तो अनाहारक कितने समय तक रहता है? मतलब नौ कर्म वर्गणाओं को नहीं ग्रहण करता है, वो कितने समय तक नहीं ग्रहण करता है? तो उत्तर, रिजु गति वाला जीव अनाहारक नहीं होता है। जिसकी एक समय की होती है वो अनाहारक नहीं होता है, क्योंकि वो नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण करते करते ही जाता है और एक समय में वो वहां पर पहुंच जाता है। क्या लिखा है? हाँ हाँ तो बराबर, रिजु गति वाला जीव अनाहारक नहीं होता है। हाँ, आहार ग्रहण करते करते ही जाता है। समझ में आ रहे हैं? <laughs> गुजराती में कुछ मतलब वो आहारक होता है। रिजु गति वाला जीव आहारक होता है, उसमें लिखा गया। तो बात एक ही है ना, अनाहारक नहीं होता है, इसका अर्थ क्या होता है? आहारक होता है।
वो प्रश्न संख्या प्रश्न संख्या चार सौ तेईस में ऐसा लिखा है कि ऋजु ગતિ થાય છે તે જીવ અનાહારક જ હોય છે। चार सौ तेईस आगे वाले प्रश्न
अच्छा हाँ,
वो मोक्ष वाले जीव की बात।
अच्छा वो अलग अलग जीत जीत हाँ,
आप આગળનું પ્રશ્ન નેક્સ્ટ પ્રશ્ન જુઓ છો ને એમાં છે એ મોક્ષ વાળા જીવની વાત છે।
ये प्रश्न अपना है ना, તમે
ચારસો બાવીસ ગુજરાતીમાં ચારસો બાવીસમું ચાલે છે, આપ ચારસો ત્રેવીસમું.
चालीस चार सौ बाईस आपने पहले वाला आगे वाला प्रश्न पढ़ लिया है। हाँ, तो यहाँ जो अनाहारक है वो जो विग्रह गति में संसारी जीव होता है ना, विग्रह गति संसारी जीवों की ही होती है, मोक्ष जाने वाले जीवों की विग्रह गति नहीं होती है, उनकी अविग्रह गति होती है। विग्रह गति उनकी नहीं होगी, उनके भी एक समय की होगी, पर वहां पर वो अनाहारक नियम से होगा।
हम्म, पर वो प्रश्न की चर्चा कर ही नहीं रहे अपन, अपन उसके पहले वाले प्रश्न की चर्चा कर रहे हैं। तो जो संसारी जीवों के होती है, तो संसारी जीवों की चार गतियां बताई है, ऋजु गति, पाणी मुक्ता गति, लांगलिका गति और गोमूत्रिका गति। ये संसारी जीवों की ही बताई है। अभी मोक्ष वाले जीवों की भी ऋजु गति होगी, पर वो आगे बताएंगे उसकी। तो ऋजु गति वाला जीव चाहे संसारी हो चाहे वो सिद्ध हो, परंतु जो सिद्ध हो उन दोनों की गति ऋजु ही होगी, पर जो संसारी जीव होता है वो ऋजु गति करता है तो वो आहार मतलब नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण करते करते जाता है। और सिद्ध जीव होता है तो अब उसके तो नया शरीर लेना ही नहीं है ना, लेना ही नहीं है जन्म, तो फिर ग्रहण क्यों करेगा वो, इसलिए उन वो अनाहारक होता है। तो ऋजु गति वाला संसारी जीव है वो आहारक होता है, और ऋजु गति वाला जो सिद्ध जीव है वो अनाहारक होता है। समझ में आया थोड़ा? हाँ, तो आगे आएगा। पाणी मुक्ता गति में एक समय होता है, क्योंकि उसमें एक समय के लिए वो अनाहारक होता है। तो जो पहला समय है उस समय वो अनाहारक होगा और दूसरे समय में वो आहार नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण कर लेगा। लांगलिका गति में दो समय, दो समय का मतलब कि पहले और दूसरे समय में वो अनाहारक होगा और तीसरे समय में वो आहारक हो जाएगा। और अंतिम गोमूत्रिका गति में तीन समय तक अनाहारक होता है, पहले, दूसरे और तीसरे समय में अनाहारक, और चौथे समय में वो आहार वर्गणाओं को मतलब नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण कर लेता है।
जितने मोड़े होते हैं उतना समय अनाहार।
हाँ, जितने मोड़े हुए तो अब लास्ट वाली गति में तीन मोड़े हैं तो तीन बार अनाहारक होगा, इतना मतलब तीन समय के लिए। दिमाग में थोड़ा बिठा लेने का है, ठंडे दिमाग से। अनाहारक किसको कहते हैं, आहारक किसको कहते हैं? अनाहारक का मतलब नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण नहीं करना, वो अनाहारक कहलाता है। तो जब एक समय की गति होगी तो बीच में मोड़ा ही नहीं होगा, तो इसलिए वो आहारक ही होगा, आहार ग्रहण करता करता ही जाएगा। दो समय की गति होगी तो बीच में एक मोड़ा होगा, तो पहले समय वो आहार नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण नहीं करेगा, इसलिए वो अनाहारक होगा एक समय के लिए। तीन समय की गति होगी तो उसमें पहले दो समय में अनाहारक होगा, और अगर चार समय की गति होगी तो उसमें पहले तीन समय में अनाहारक होगा। ऐसा समझ लो, एक समय कम कर दो।
426 मोक्ष जाने वाले जीव के कौन सी गति होती है? उत्तर, रिजु गति होती है और वह जीव अनाहारक ही होता है। बराबर? अब समझ में आ गया ना? उसकी रिजु गति मतलब सरल गति होती है। एक समय में यहाँ से वो सिद्धशिला पर पहुँच जाता है। तो वह जीव अनाहारक मतलब उसके कर्म, नौ कर्म वर्गणाओं को ग्रहण करता नहीं है, क्योंकि उसको जन्म नहीं लेना है। गति तो करनी है, परंतु उसको तो सिद्ध होना है, इसलिए उसको कुछ भी नहीं करना। इस प्रकार से ये चौदह प्रकार की मार्गणाएँ हैं। अपनों ने चौदह प्रकार की मार्गणाओं का बड़े विस्तार से, अच्छे से, मस्ती से अध्ययन किया और सबको नाम भी कम से कम कंठस्थ हो गए। हो गए ना? पक्का? साथ में तो सब बोल देते हैं, एक एक भी बोलने में थोड़ी दिक्कत है, कोई बात नहीं। इसमें किसी को प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं, बाकी अपना ये चैप्टर समाप्त। कहने का तात्पर्य ये है कि इसका क्यों वर्णन किया इतना सारा, कि संसार में कुछ लोग, कुछ मत वाले ऐसे होते हैं कि वो ऐसा मानते हैं कि इस जीव को कोई ऊपर बैठा हुआ है, भगवान अथवा चित्रगुप्त वगैरह जो भी, अथवा यमदूत यमराज, वो अलग-अलग योनियों में ले जाते हैं और ले जा करके पटकते हैं। इस प्रकार से कुछ मान्यता होती है। तो वो करेगा भाई ऐसा नहीं है, यह जीव ही अपने आप कर्मों को भोगने के लिए उस उस गति में अपने आप चला जाता है, कोई यमदूत नहीं ले जाते हैं उसको। अगर यमदूत ऐसे लेने ले जाने लगे तो कितने यमदूत चाहिए? लोग कितने मरते हैं रोज, बहुत सारे यमदूत चाहिए। तो बेचारा को उनका तो काम ही है इधर से उधर ले जाओ, उधर से उधर ले जाओ। फिर ऐसा भी मानते हैं कि वहां ऊपर वो चित्रगुप्त का चोपड़ा होता है ना, उस चोपड़े में लिखते हैं कर्म कि तुमने इतने कर्म किए थे इसलिए अब तुम नरक जाओगे, खराब कर्म, तुमने अच्छे किए हैं तो वो स्वर्ग जाओगे। तो फिर वो वहां से भेजते हैं, पहले सब ऊपर जाएँगे और फिर वहां से उनको अलग-अलग जगह भेजते हैं। तो भाई ऐसा कोई चोपड़ा, किसी को कोई फुर्सत नहीं है कि अपने बारे में लेखा जोखा रखे। क्यों रखेगा कोई व्यक्ति अपने बारे में लेखा जोखा? उसको अपने काम से ही फुर्सत नहीं है, तो अपने बारे में इतना सारा लेखा जोखा क्यों रखेगा?
कोई किसी के मुनीम जी थोड़ी है। तो न तो भगवान को फुर्सत है अपने बारे में लेखा जोखा रखने की, न ही भगवान के मुनीम जी को फुर्सत है। ये जीव स्वयं कर्म करता है और स्वयं ही जैसे जैसे कर्म करता है उसके अनुसार उस उस क्षेत्र में जहां पर उस कर्म को भोगने के योग्य सामग्री होती है उस उस जगह वो पहुंच जाता है। तो इस प्रकार की भ्रांत धारणाओं को निकालने के लिए इन्होंने इस प्रकार से आचार्य देव ने आगम में कहा है। બરાબર? આપણને જન્મ કોણ આપે છે? ભગવાન? તો માતા પિતા? तो, तो हमारे कर्म ही हमको जन्म कराते हैं। हमारे कर्म के अनुसार ही हमारा जन्म होता है। कोई जन्म कराता नहीं है। वो तो जो जिसके योग्य होता है वो उसके गर्भ में आ जाता है, कभी कोई आ जाता है। जिस गति में जाना हो ना उसमें वो, वो केवल निमित्त होते हैं। माता पिता भी निमित्त ही होते हैं, वो जन्म नहीं देते अपने को। हमारे कर्म ही हमको एक गति से दूसरी गति में ले जाते हैं। इसलिए जिस जीव के कर्म नष्ट हो जाते हैं, कर्म का मतलब होता है संस्कार। कर्म का मतलब क्या होता है? संस्कार। संस्कार क्या है कि अच्छा करने का और बुरे करना की वृत्ति, अच्छा करने की और बुरा करने की वृत्ति, इसका नाम संस्कार कहलाता है। अच्छा करने की वृत्ति को पुण्य संस्कार कहते हैं, अच्छे संस्कार, और बुरा करने की वृत्ति को पाप का संस्कार कहते हैं। तो जिसके अच्छा करने की और बुरा करने की वृत्ति बाकी है उसके जन्म होता है, और जिसके न तो कुछ अच्छा करना है न कुछ बुरा करना है, उसको अच्छा और बुरा कुछ करना ही नहीं है, उसके जन्म होता नहीं है। तो हमको क्या करना चाहिए? अच्छा करना चाहिए कि बुरा करना चाहिए? अच्छा करेंगे तो भी जन्म होगा। तो हमको जन्म लेना अच्छी बात है कि बुरी बात है? जन्म लेना और जन्म लेकर के इस संसार में परिभ्रमण करना वो अच्छी बात है कि बुरी बात है? अच्छी बात है। अगर अच्छी बात है तो लोग मोक्ष की, मोक्ष की इच्छा क्यों करते हैं? जन्म लेना अच्छी बात है तो लोग मोक्ष की इच्छा क्यों करते हैं?
पूजन बताएगा। मोक्ष अच्छा कि संसार अच्छा? अच्छा कौन? मोक्ष अच्छा, ये तो बताए। फिर एक बाजू तो आप ऐसे कहते हो कि मोक्ष अच्छा, और दूसरी बाजू ऐसा कहते हो कि जन्म अच्छा। दो अच्छे कैसे हो सकते हैं? या तो एक तरफ रहो, बोलो जन्म लेना है कि मोक्ष जाना है? मोक्ष। इसका मतलब जन्म लेना अच्छी बात नहीं है ना, पक्का अच्छी बात नहीं है। जन्म लेना अच्छी बात नहीं, ये सिद्ध हो गया। तो अगर आप अच्छे संस्कार अच्छे भाव रखोगे तो भी तुम्हारा जन्म होगा, होगा कि नहीं होगा? तो अपने को अच्छे भाव रखना, अच्छे संस्कार रखना कि नहीं रखना? तो भी गए रखना, क्योंकि उसमें अच्छा शब्द आ गया है ना, इसलिए। तो वास्तव में वो अच्छा कोई भी चीज होती है ना, वो एकांत से अच्छी नहीं होती है, कंपैरेटिवली अच्छी होती है। जो मेरे लिए अच्छा है वो हो सकता है किसी और के लिए अच्छा नहीं हो, बराबर है। शक्कर अच्छी है कि बुरी? बुरी। अच्छी है कि बुरी? कैसे, दोनों कैसे? हाँ, अब जिसके शक्कर, जिसको शक्कर सूट होती है उसके लिए तो अच्छी है, और कोई डायबिटीज वाला शक्कर खाए तो उसके लिए तो अब शक्कर अच्छी कि बुरी? शक्कर ना अच्छी है ना बुरी। उसी प्रकार से कोई भी संस्कार एकांत से अच्छे होते ही नहीं है, कोई भी काम अच्छा होता ही नहीं है। बात समझ में आ रही है? वो अगर किसी के लिए अच्छा है और किसी के लिए बुरा है, समझ में आ रही बात? इसीलिए वास्तव में कोई अच्छा बुरा तो है ही नहीं। इसीलिए योगी लोग, Sant लोग, महात्मा लोग इस अच्छे बुरे के चक्कर में पड़ते ही नहीं है। और क्या करते हैं, अपने को तो न अच्छा चाहिए न बुरा चाहिए, हमको सच्चा बनना है, हमको अपने आत्मा में रहना। जब हम आत्मा में रहते हैं तो हम सच्चे होकर रहते हैं, और बाहर से जब हम आत्मा में नहीं रहते तो अच्छे काम करना, परंतु मेरे को संसार में रहना ऐसी इच्छा करना नहीं। तो धीमे धीमे बुरे संस्कार भी निकालना और फिर धीमे धीमे अच्छे संस्कार को भी धीमे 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 क्या करना है कि भाई अच्छा है तो भी ये संसारी है, अच्छा भी संसारी है ना, क्योंकि ऊपर तो कोई संसार है नहीं। ऐसी भावना रखनी चाहिए। पाप और पुण्य दोनों का बैलेंस जिसका खत्म हो जाता है वो मोक्ष प्राप्त करता है।
इसलिए हमको क्या कामना रखनी चाहिए कि हमको संसार में कुछ नहीं चाहिए, न अच्छा चाहिए ना बुरा चाहिए। हम किसी के लिए अच्छे होंगे, हम किसी के लिए अच्छे होंगे, परंतु हमें कोई अच्छा नहीं चाहिए। समझ में आ रही बात? <laughs> हम किसी के लिए अच्छे हों पर हमारे लिए कोई अच्छा हो ऐसी हमको कोई इच्छा नहीं। हम किसी के लिए बुरे नहीं हो ऐसी भावना होनी चाहिए, पर कोई हमसे बुरा नहीं हो ऐसी भावना भी नहीं हमको। जिसको हमारे प्रति बुरा होना वो बुरा हो, जिसको हमारे प्रति अच्छा होना वो अच्छे हो, परंतु हम किसी के प्रति बुरे तो होंगे ही नहीं, और होना पड़े तो अच्छे होंगे। चक्री घूम गई नहीं तुम्हारी अच्छे बुरे की। इसलिए अपने को अच्छा बनना कि नहीं बनना? अच्छा तो बनना, क्या करना? बुरा नहीं बनना और अच्छा करना और सच्चा बनना। इस सूत्र को याद रख लेना। बुरा नहीं करना, अच्छा करना और सच्चा बनना। फिर से, बुरा नहीं करना, अच्छा करना और सच्चा बनना। इसलिए बनने की बात आएगी तो हमको क्या बनना है? सच्चा। न अच्छा बनना है न बुरा करना, बुरा बनना है। दोनों में से बनना कुछ नहीं है, क्योंकि अच्छा और बुरा दोनों विकार है। पर करना पड़े तो हमको क्या करना? बुरा नहीं करना और अच्छा करना, और बनना क्या? सच्चा बनना। याद रखेंगे, ये सबके लिए है, ये बड़ा मार्मिक सूत्र है कि बुरा नहीं करना, बोलो बुरा नहीं करना, अच्छा करना और सच्चा बनना। बुरा नहीं करना, अच्छा करना और सच्चा बनना। इसलिए भावना हमेशा जो बनना है उसकी की जाती है। तो हमेशा क्या भावना करना कि हमको सच्चा बनना है, ये भावना करना, और कुछ करना पड़े तो बुरा नहीं करना और अच्छा करना। बस ये बात अपने को याद रखने की। कल मैं पूछूँगा, इसको समझाने का है कि इस क्या समझे आप लोग इसको। ओ દેહ છતાં જેની દશા વર્તે દેહાતી, તે જ્ઞાનીના ચરણમાં હો વંદન અગણી, તે જ્ઞાનીના ચરણમાં હો વંદન અગણી. સદગુરુ પરમ કૃપાળુ ત્રિલોકના નાથ કી જય, સબ સંતન કી જય, આનંદ ઘન. ઓમ. एक मिनट मौन, कमर सीधी, गर्दन सीधी, शांत, कुछ भी बोलना नहीं, कुछ भी हिलना नहीं और कुछ भी सोचना नहीं, केवल शांत रहना। ओम शांति शांति शांति। जय सद्गुरु।